अबस्कार आपके साथ मैं हूँ दूनेश गौतम और मोदी 3.0 के पहले आम बजट का इंतजार अब लगबग समाप्त होने बाला है अब से कुछी मिनिटों में वित मंत्री निर्मला सीतारमन लगातार साथवी बार लोग सभा में बजट पेश करेंगी देश भर की निगाहें मोदी के तीसरे कारेकाल के पहले बजट पर है सर्विस प्लास से लेकर किसान और बड़े कारूबारियों से लेकर रहडी पट्री वालों को वित मंत्री का पिटारा खुलने का इंतजार है इस बार मोदी सरकार उनके लिए क्या सावगात लेकर आने वाली है इस बात का शिदत से इंतजार हो रहा है मोदी सरकार 3.0 का पहला बजट आज निर्मला सीता रमन पेश करने वाली है लगातार साथवी बार बजट पेश करने वाली है निर्मला सीता रमन लोग सभा में 11 बजे बजट भाशन शुरू हो जाएगा बजट से किसको क्या-क्या उम्मीदे हैं किसकी विश्ट लिस्ट में क्या-क्या है किसको क्या मिलेगा किसके लिए बहुत संभावना नहीं इस पर हमारी निगाहे संसभावन पहुंची निर्मला सीता रमन और इससे पहले राश्पती से उन्हेंने मुलाकात की कुछी देर में कैबिनेट से बजट को मंदूरी और उसके बाद 11 बजे संसद में बजट भाशन शुरू होगा तो इस बार के बजट में खास तोर से आपने फरवरी में जो अंतरिम बजट में गोशना हैं सुनी उसके बाद जाहिर है सबसे ज्यादा मिडल क्लास को ये उम्मीदे हैं कि उसके लिए कुछ होने वाला है क्या लोग ये भी समझ रहे हैं कि पहले से जिन लक्षों को लेकर ये सरकार चल रही है उनको और मजबूत करने वाला ये बजट होगा लेकिन उसके अतरिक्त जिन लोगों की उम्मीदें बहुत दिनों से अब लंबे इंतजार में बदल रही हैं खास तोर से मिडल क्लास के लिए टैक्सपेयर के लिए उसमें कुछ खास देखने को मिलता है क्या फार्मर्स के लिए क्या होगा क्या होने वाला है इस बार रक्षा के खेत्र में क्या होने वाला है बिनिर्मान मतलब बनिफैक्चरिंग को और उत्साह उसमें बढ़ाने के लिए क्या हो सकता है रोजगार के शजन के लिए इन सब बातों पर लोगों की निगाहे हैं और जाहिर अब इसमें बहुत ज्यादा देर नहीं कहा ये जा रहा है कि निश्चित रूप से लोगों में उत्साह और उम्मीद का संचार करने वाला ये बजट होगा किन-किन जगहों पर कितनी गुंजाइश है और किन जगहों पर असल में ये विश्फुल थिंकिंग है जो असल में आपको बजट भाशन में उसके लिए कुछ विशेश होता हुआ दिखाई नहीं देगा इसके अमित कुमार हमारी संबादाता जुड़ गये हैं जो इस वक्त लगातार निगाह बनाए हुए हैं जाहिर है इस समय हर एक बात हर एक हाव भाव यहां तक की बाजार की उससे पहले चाल हर एक इशारे को पकड़ कर ये समझने की कोशिश की जाती है कि बजट भाशन में क्य दिखाई दे सकता है अमित क्या इसारे पकड़े अभी तक आपने गुड़ मॉनिंग देखें मुझे लगता है कि सबसे बड़ी बात की इस चीज को समझना होगा ये जो बजट है बजट से पहले जब राश्पती का अभिवाशन हुआ था उसमें और प्रदान मंत्री ने खुद एक बात कही थी कि जो डिवलप्मेंट है उसके चालक के तौर पर मध्यम वर्ग है मध्यम वर्ग को सुविधा देना ये हमारी प्राश्मिक्ता है उसको कैसे उसके जीवन को बेहतर किया जाए और इस बार प्रदान मंत्री ने के रूप में जब उनको चुना गया इंडिया के बैठक तब भी उन्होंने मध्यम वर्ग के बारे में कहा था कि मध्यम वर्ग पर विशेज ध्यान देने की बात है तो इस बार अगर आप देखिए तो ये माना जा रहा है कि मध्यम वर्ग के लिए बड़ी छूट खास करके जो न्यू टेक्स रिजीम है उसमे जो मोदी गारेंटी के नाम पर थी उसमें सबसे बड़ी बात यहीं कही थी कि जो मोदी गारेंटी उसमें सबसे बड़ी बात कि 2047 में विक्सित रास्ट की बात हो रही है 5 trillion economy की बात होगी फर्ड दुनिया की सबसे बड़ी एकॉनिम है तो इन तीन चीजों का एक खाका आपको जो बजट आएगा उसमें दिखेगा कि अगर हमको 2047 में एक विक्सित रास्ट की संगल को पूरा करना है तो उसके लिए जो भी उपाय करने है और शास्तियों से जब बात हुई तो उन्होंने भी कहा था कि जो इन्फरसेक्टर, मेनिफेक्टरिंग इन सब जगहों पर उतना ध्यान नहीं दिया जाता है लेकिन उसको उसका जो ड्यू मिलना चाहिए उसको लगातार नजर अंदास कर दिया जाता है ऐसी भावना कई बार प्रिवेल होता हुआ हम देखते हैं और आप कह रहे हैं कि यहां पर उनके लिए कुछ हो सकता है तो यह बड़ी शु जब हम मिडल क्लास की बात कर रहे हैं तो मिडल क्लास में कहीं हम लोग भी फिट होते हैं आप क्या उम्मीदे कर रहे हैं और आप जब आसपास लोगों से बातें करते हैं तो बजट को लेकर उनकी उम्मीदे क्या है यह बात देखते हुए कि पिछले 10 साल से पॉलिटिकल स जो चला रहा था उसमें अब तब्दीली है तब्दीली है लेकिन वैसी नहीं है कि सरकार बदले सरकार अपनी जगह पर कायम है लेकिन कुछ चीज़ें बदल चुकी है ऐसे मैं बजट को लेकर क्या उम्मीद है जो दिनेश दिखें पिछले 10 साल में टेक्स रिजीम या फिर कहें कि टेक्स लैब जो है उसको लेकर उम्मीद जो मिडल क्लास कर रहा था क्योंकि मिडल क्लास वो वर्ग है जो सबसे ज्यादा टेक्स पे करता है और सबसे ज्यादा सरकार के ख़जारे को भरता है उन लोगों की उमीदे हैं इस बार की कम से कम जो टेक्स लेब है उसमें बदलाव हो ATC, ATD, Direct Dediction उसमें फाइदा लोगों को मिले तो मैं ऐसे बहुत सारे लोगों के साथ इस वक्त बैठा हुआ हूँ जो मुझे लगता है कि वो भी मुकाबले में थोड़ी कमजोर है तो बजट भी कमजोर रहने वाला है या बजट मजबूत होगा खास्तार से आम लोगों के लिए क्या नाम है आपका मेरा नाम डॉक्टर राजीव कुमार लोग साथ क्या लग रहा है कि आप लोगों को इस बार क्या चाहिए बजट में और इसकी संभावना आप लोगों को लग रही है देखे मैं तो गौर्मेट सर्वेंट हूँ और एटी सी में कोई भी बदलाव नहीं आ रहा तो एटी सी की छूट बढ़नी चाहिए इसके अलावा जो डबल टेक्सिशन मारता है में क्योंकि सेलरी में से तो टेक्स कटी जाता है बागी समान पर भी इमें टेक्स देना पड़ता है तो उसमें भी कुछ हमें रहात मिलनी चाहिए और देखें यहाँ पर महिलाएं क्योंकि महिलाओं को लाखपती बनाने की योजना है सरकार की तो महिलाएं जो हैं क्योंकि महंगाई की मार भी है और उसमार से भी महिलाएं दो चार हो रही है लेकिन इसके अलावा जो working महिला है उनको salary का जो tax है यानि कि income tax जो है उसमें भी राहत की उमीद है क्या नम है मैम आपका? मेरा नम ने रुपमा सिंग है आपको क्या चाहिए इस बार के budget में, मोधी सरकार के budget में? जो हमको चाहिए हो सरकार तो दे नहीं पाएगी क्या ऐसा है आप लोगों को लग रहा है जिसकी उमीद पाले बैटे? हम लोग जो घर का जो ग्रहनी हैं उनके लिए सरकार जो है राशन पानी सब में तो budget हमारा बिगड़ रहा है जितना budget हम सोचते हैं जब बार केट जाते हैं तो सप्पे दस पांच रुपे बढ़ा होता है तो हम चाहते हैं कि जो राशन है जो बाकी चीज़े हैं घर की जरूरते हैं उन पे tax कम हो जाए और हम लोग को उससे सहूलियत मिले जिए हमारे budget तो हमेशा बिगड़ा ही रहता है तो इस बार सोचते हैं कि सरकार कुछ ऐसा करें कि budget हमारे budget में fit हो जाए बज़ट में fit हो जाए या फिर सरकार अगर tax में छूट देती है तो लोगों की जो आमदनी हैं उसमें इजाफा होगा मतलब जेब में पैसा थोड़ा ज्यादा बचेगा क्या नाम है आपका विंदा चावरे तो आपको लोगों के consumption को और प्रोथसाहित करना पड़ेगा विनिर्मान पर ध्यान देना पड़ेगा लेकिन ये चीजें कहीं और महेंगाई को बढ़ाने वाली तो साबित नहीं होगी पहले एक बार आपको सारी महमानों से मिलवा देता हूँ दोशियन्तनागर हमारे साथ जोड़ रहे हैं जो की राजनितिक विशलेशक हैं हमारे साथ जैसे मैंने आपको बताया टैक्स एक्सपर्ट हिमानशु कुमार यहां स्टूडियो में मौझ Cameron प्रोफेसर G.V.R. शास्त्री हमारे साथ जोड़ रहे हैं वो हमें बताएंगे विकास कोठारी इंफ्रास्ट्रक्चर एक्सपर्ट वो भी हमारे साथ होंगे और राजेश शर्मा हमारे साथ जोड़ रहे हैं जो कि एकॉनमिस्ट हैं लेकिन पहले मैं जरा चलो हिमांशु जी ये जो उम्मीदें हैं आसपास का जो रियलम आपको दिख सरकार को भी कहीं न कहीं लग रहा है कि थोड़ी बहुत अगरम रियायते नहीं देते हैं तो उससे उसका एक इंपक्ट निगेटिब आप कह सकते हैं कि निगेटिब उस तरह से माहल बनाने की कोशिस की जा रही है तो इसमें दो चीज़े बहुत इंपोर्टेंट हैं पहले रिफॉर्म के लिए अब उतनी उनजाइश नहीं बनाती है अब थोड़ा पॉपुलिस्ट मेजर सपनाने पड़ेंगे क्या आप ये कह रहे हैं जी मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि बहुत ज़्यादा लेकिन गॉर्मेंट को कहीं न कहीं इस बात को भी आप कैटर करने के चुरी है इसको लेके मुझे लगता है कि इस बार गॉर्मेंट अच्छी खासी रियायत देने की कोशी से होंगी इसमें दो चीज़े बहुत इंपॉर्टन सर मैं आपके पास आपकी पर्मीशन से लोगता हूँ केशव भजनका हमारे साथ जोड़ गया है एक्जेटिव डि मुझे लग रहा है कि इसको पॉपस किया है और मैं उमीद करता हूं कि यह वापस कन्टिन्यू करें तो इनप्रस्ट्रॉक्ट्र यह हौजिंग सेक्टर को काफी बेनिफिट करें जैसे आप जानते हैं कि हम बिल्डिंग मिट्रियल प्रोड़क्स में हैं तो आउसिंग सेक कि शॉर्ट टर्म के लिए गवर्मेंट इंट्रेस्ट ऑन हाउजिंग लोंज के ऊपर कुछ आक्शन देगी, कुछ सबसेडी देगी या इसका कोई टैक्स पेक देगा, तो यह शायद थोड़ा मुश्किल है, पर मुझे उमीद है कि गवर्मेंट यह करे. लेकिन जब यह बात हो रही है, यह पहले 2047 को लेकर जिस विजन की बात हो रही थी, और अभी election results के बाद, आपको लगता है कि वो चीजें बगएर deviate होते हुए उसी रफ़तार से आगे चलेंगी, आपको लगता है कि थोड़ा आप पॉपुलिस्ट तरीके से भी फिलहाल ची उनके बाद शायद कुछ पॉपुलिस्ट मेशर बढ़ेंगे, तो क्या इस पॉपुलिस्ट मेजर में ज्यादा फाइदा फिलहाल आप मिडिल क्लास क्योंकि बहुत दिनों से मिडिल क्लास ये कह रहा था कि हमारी तरफ ध्यान नहीं है, हम अपना काम कर रहे हैं, हम कॉंट पॉपुलिस्ट में था इसले एक साल से, और चाहिए आप मिडिल इंकम की बात करें, चाहिए आप लोग इंकम की बात करें, ये डेफिनिटी महसूस हो रहा था, तो इसके तरफ कुछ स्टेप्स गर्मेंट को लेनी चाहिए, और मुझे रगता है कि अभी प्रायोर्टी उ तो आगे जाके लॉंग टर्म मेजर्स पर जो फोकस था, वो डेफिनिटी रहेगा, बर शॉर्ट टर्म में इन कुछ ग्रीविंसिस को तो गर्मेंट को अड्रेस करना ही होगा ये, आपके पास में लोटता हूँ, कुछ एक सवाल मेरे और हैं, लेकिन ज़रा, अब मैं अपने बाकी मेमानों से भी चर्चा कर लूँ, दुशन्त नागर हमारे साथ जुड रहे हैं, दुशन्त जी, सबसे पहले तो ये कि, पॉलिटिकल एनलिस्ट होने के नाते, और एक उनका प्रभाव अवश्य दिखाई देगा, जैसे कि महरास्ट्रा है, वहाँ ग्रामेन छेतर के लिए, कोई न कोई ऐसा पैकेज होगा, जिससे किसानों के खरीदी के लिए मुल्य का अधिक धनराशी का आवंटन होगा, उसके अलावा आप देखें, कि मुंबई सिटी है, फरीदाबाद, गुडगावा, एक बहुत बड़ा सहरी छेतर भी है, हरियाना और महरास्टा में, तो जो सहरी छेतर का मद दाता है, उसको लुभाने के लिए भी सरकार अवश्य प्रियास करेगी, पिछले कैई बजट्स में हमने देखा है कि सिख्छा के छेतर के लिए जो अनुदान है, जो रासी बढ़ाई जानी थी, वो नहीं बढ़ाई गई है, और जिस तरह से पेपर लिग के और और मामले आ रहे हैं, तो सिख्छा के छेतर के लिए भी बजट का आवंटन में व्रद्धी होगी, ग्रामी इन दिकास के लिए भी जो आवंटन धनका होता है, उसमें व्रद्धी होगी, तो कुल मिलाके मुझे लगता है कि ये बजट देश वासियों के लिए, आम आदमी के लिए कुछ रियायते लेके आएगा, और खास करके ग्रामीन भारत के लिए कुछ आसाकी करन, किनन इसमें अवश आती हुई दिखेगी. प्रोफेसर जीवियर शास्त्री भी हमारे साथ जुड़े हुए हैं, प्रोफेसर साब ये बात अल अक्रोस सोची जा रही है, कि इस बार थोड़ा पॉपुलिस्ट रास्ते पर सरकार चलेगी, चुनाओ को ध्यान में रखते हुए चला जाएगा, अब बीते दिनों के हम व प्रोफेसर जो आमारा सामने देख रहा है, उस हिसाब से सरकार को स्टैप्स लेने के लिए मुझबूरन है, और कोई रास्ता नहीं इनके पास, कुई ऐसी सिचुएशन पर एक तरफ आप उक्रेन के बहार देखेंगे, दूसरी तरफ आप को इज्रैल बहार देखेंगे, इस तरीके तरीके जो परिस्तिया सामने आरे उसमें सरकार की पास आप कोई चारा ने को कि बैलन्स आप पेइमेंट्स बहुँ ज्यादा हीट करेगा, प्रिट्रोलिंग प्रोड़क्ट्स चारीश लाग करोड का यह आल्मोस्त बजट होगा, इस चारीश लाग करोड में आ पर जादा कुछ हो करेगी, कुकि उनको अपनी सिच्वेशन है, अकानोमी को बचाना है, इसको कि कुछल जेंक्चर है, यह लोग कुछ लोग बोलने पार है, अकानोमी करक्ट शेप में नहीं है, यह बात है, तो करक्ट शेप में लागने के लिए उसको सस्टेंग करने के आप यह कह रहे हैं? पर तो सरकार की तरफ से हमेशा ये जवाब होता है कि आपको कंपरिजन में चीज़े देखनी होंगी और कंपरिजन में आप देखेंगे तो वी आर बेटर डूइंग एकॉनमी बलकि हम तमाम दूसरे देशों से बढ़िया कर रही एकॉनमी है ऐसे में एक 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 बात मैं ये समझना चाहता हूँ दुशियन साब ये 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 जो चैलेंजे सामने हैं अभी क्योंकि एक बात हमेशा हम देखते हैं कि हम एकॉनमी को इस तरीके से रखें कि वो आने वाले दिनों में और बूम की तरफ जाने वाली हो उसके साथ इंफलेशन आपको जाहिर एसाइड इफेक्ट के तौर पर देखने के लिए सामने मिलेगा यहां हम थोड़ा सा ब्रेक मारें इंफलेशन को कंट्रोल करें एकॉनमी को के वो इशूज आगे एड्रिस करते रहेंगे देखिए इंफलेशन का मुझे लगता नहीं कि सरकार के सोभाव पे कोई ज़्यादा फरक लगेगा और जैसा सास्त्री जी ने कहा हमारी गौर्वर्मेंट के पास हमारी कंट्री के पास में ओयल की जो चुनावती है उससे निपटने के लिए समुचित फंड है तो ओयल की वज़े से कोई ऐसी दिक्कत दिखाई नहीं दे रही है सरकार अब की बार आने वाले विधानसवा चुनावों के कारण समझ लीजिए या जो लोगप्रेता घटी है पिछले चुनाव में उसका कारण समझ लीजिए या दोनों मिक्स समझ लीजिए बजट में हमें कुछ घंटो बाद ही देखने को मिलेगा बहुत सारी रियायते होंगी ग्रामिन चेतर के लिए भी, सहरी चेतर के लिए भी अलग-अलग कृशी चेतर, सिक्षा चेतर जो आमाद में से जुड़ा हुआ है कुछ घंटे का देर है, जरूर आज इस से अच्छी ख़बर लोगों को मिलने वाली है अंकुष सबरवाल जी के पास और विकास कोठारी जी के पास भी जाने वाला हूँ AI की चुनोतियां, उसके लिए क्या प्रोविजन बजट में दिखाई दे सकता है इंफ्रास्ट्रक्चर के संदर में भी हम समझेंगे, जिस इंफ्रास्ट्रक्चर के लिए बातें हो रही है उसमें एक्चुलिटी में क्या होते हुए हम इस बजट में देखेंगे इस पर हम चर्चा करेंगे, फौरा नाजिर होते हैं बजट बार्षन एक एक बात एनलिसिस के साथ आप तक पहुँचेगी टाइमस नाउन भरत के लावा ऐसा कबरेज और कहीं नहीं फौरा नाजिर होते हैं